दोस्तों क्या आप अपना आधारकार्ट का जो भी करेक्शन है आप घर बेटे बेटे करना चाहते हैं अगर हाँ तो आपको सबसे पहला जो काम करना होगा आपका आधारकार्ट से आपका मोबाइल नमर लिंक करवाना होगा और लिंक करवाने से पहले आपको चेक कर लेना हो कोई mobile number लिंक नहीं है यह चीज हम कैसे चेक कर सकते हैं तो आएए वीडियो को देख लेते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो इसको जरूर सब्सक्राइब किजिए साथ ही विल आइकन को जरूर दबाए चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो तो दोस्तों सबसे पहले अपने mobile या laptop के Chrome ब्राउजर में जाएए और UID AI लिक के सर्च किजिए तो सबसे पहले जो option आपके जाबने आएगा तो इस website को आपको open करना है इसको open करने के बाद scroll करके नीचे आईए यहाँ पर देखिए option है verify email और mobile number इस option पर आपको click करना है तो अभी देखिए यहाँ पर आपको simply अपना आधार number, mobile number और capture code दीजिए फिर send OTP पर click किजिए तो सबसे पहले देखिए आधार number यहाँ पर mobile number और नीचे capture verification इसको देने क बाद देखिए नीचे send OTP का option है तो वहाँ पर आपको click करना है तो सबसे पहले मैं यहाँ पर अपना आधा number लिखूँगा और उसके बाद mobile number लिखूँगा तो मैं यहाँ पर जल्दी से अपना details fill करूँगा और उसके बाद आपको दिखाऊंगा देखिए मैंने यहाँ आ हमने एक message आ गया है the mobile you have entered already verified with our records मतलब की मेरा mobile number already मेरे आधार से linked हुआ है और already verified भी है तो अगर आपको mobile number कोई linked नहीं है तो यहाँ पर लिखा हुआ message आएगा कि no match with our records मतलब आपका उस mobile number आपके आधार से linked नहीं है तो आप दूसरा आपका कोई number है तो उस number को भी देखे try कर सकते हैं अगर मेरे जैसे यहाँ पर same message आपके सामने आ जाए तो समझ लीजे आपका उस number के साथ आपका आधार linked है और अगर कोई भी number link नहीं है त तो जल्दी से कोई भी आधार enrollment center में जाए और अपना mobile number आधार से link करवाईए क्योंकि mobile linking के तलावा आपको कोई भी online सुविदा नहीं मिलेगा आधार service का और सिर्फ offline method से ही आप अपना mobile link करवा सकते हैं कोई भी online method नहीं है तो वीडियो को अगर अच्छा लगा तो इसको like कीजिए शेयर कीजिए तो चले मिलता है मेरे अगले वीडियो में